स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Officers Defence Academy Prayag पर। जैसा कि हम देख रहे हैं, पचहत्तर स्वतंत्रता सेनानियों, वीर समाज सुधारक, उनकी जीवनी के बारे में, उनकी वीर गाथा के बारे में। तो उसी क्रम में हम आज आगे बढ़ते हैं। जिनके बारे में आज हम जानेंगे उनका नाम विजय सिंह पथिक है। उनका जन्म उत्तर प्रदेश बुलंदशहर में ही हुआ था। आज हम उनकी पूरी जीवनी को देखेंगे, किस तरह क्रांतिकारी आंदोलन में वे भाग लिए और कितने केसों में अंग्रेजों के षड्यंत्र में वे जेल गए और किस तरह बिजोलिया किसान आंदोलन की शुरुआत उन्होंने किया था। किसान का पहला आंदोलन था आज़ादी के पूर्व, जिसको उन्होंने ही शुरू किया था और बहुत अच्छे से अंग्रेजों को किसानों की बात माननी पड़ी थी। इनकी विजय सिंह पथिक की पूरी जीवनी को हम आज देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उनका जन्म सत्ताईस फरवरी आज ही के दिन अठारह सौ बेरासी ईस्वी में जिला बुलंदशहर में, जो उत्तर प्रदेश में है, वहीं पर हुआ था। भारत की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करने वाले क्रांतिकारियों में से वे एक व्यक्ति थे। इनके ऊपर अपनी माँ और परिवार की क्रांतिकारी व देशभक्ति से परिपूर्ण बहुत इनकी पूरी जीवन पृष्ठभूमि ही क्रांतिकारियों और देशभक्ति से परिपूर्ण थी। उसी का इनके ऊपर बहुत बड़ा गहरा असर था। विजय सिंह पथिक अपने युवावस्था में ही रास बिहारी बोस और सचिंद्रनाथ सन्याल के संपर्क में आ गए थे और बहुत इनका मूल नाम जो था वो भूप सिंह था, किंतु लाहौर षड्यंत्र में आ, अपना नाम बदलकर, लाहौर षड्यंत्र में उनको अंग्रेज खोज रहे थे तो अपना नाम बदल करके और विजय सिंह पथिक रख लिया था उन्होंने, और अपने जीवन के अंत समय तक वे इसी नाम से जाने जाते रहे। महात्मा गांधी के सत्याग्रह आंदोलन से बहुत पहले उन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन के नाम से किसानों में स्वतंत्रता के प्रति अलख जगाने का कार्य प्रारंभ कर दिया था। इनके पिता का नाम हमीर सिंह व माता का नाम कमल कुमारी था। इनके दादा इंद्र सिंह बुलंदशहर में मालगढ़ रियासत जो था उसके दीवान थे, मतलब प्रधानमंत्री थे। उस समय राजा के जो प्रधानमंत्री होते थे उनको दीवान बोला जाता था। और इनके दादा अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों से लड़ते हुए वीर गति प्राप्त किए थे। पथिक जी ने पिता हमीर सिंह गुर्जर को भी क्रांति में भाग लेने के आरोप में ब्रिटिश सरकार ने गिरफ्तार किया था। उनके पिता को भी ब्रिटिश सरकार ने गिरफ्तार किया था। विजय सिंह पथिक पर उनकी मां कमल कुमारी और परिवार की क्रांतिकारी व रग रग में भरी पड़ी थी देशभक्ति की भावना, तो वो क्रांति आंदोलनों में कूद पड़े थे। लगभग अड़तालीस वर्ष की आयु में विजय सिंह पथिक ने एक विधवा अध्यापिका जानकी देवी से विवाह किया। उन्होंने अभी गृहस्थ जीवन शुरू किया ही था कि मात्र एक माह बाद अपनी क्रांतिकारी गतिविधियों के कारण वे गिरफ्तार कर लिए गए। वर्ष उन्नीस सौ बारह में ब्रिटिश सरकार ने भारत की राजधानी कोलकाता से हटा करके दिल्ली लाने की योजना बना रही थी। इस अवसर पर दिल्ली के तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग ने दिल्ली में प्रवेश करने के लिए एक शानदार जुलूस का आयोजन किया। उस समय क्रांतिकारियों ने जुलूस पर बम फेंक कर लॉर्ड हार्डिंग की हत्या करने की कोशिश की, किंतु वह बच गया और उसको पता चल गया कि आ, मेरी हत्या करना चाहते हैं भारत में कुछ क्रांतिकारी। उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में रास बिहारी बोस के नेतृत्व में लाहौर में क्रांतिकारियों ने निर्णय लिया कि इक्कीस फरवरी को देश के विभिन्न स्थानों पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की तरह सशस्त्र विद्रोह किया जाएगा। भारतीय इतिहास में इसे गदर आंदोलन कहा गया है। इक्कीस फरवरी को इन्होंने निर्णय कर लिया था। योजना यह बनाई गई थी, उन लोगों ने योजना की उकसाया जाएगा विद्रोह के लिए, ब्रिटिश सेना को उकसाया जाएगा विद्रोह के लिए और देश के राजाओं की सेना से विद्रोह में सहयोग प्राप्त किया जाएगा। राजस्थान में इस क्रांति को संचालित करने का दायित्व विजय सिंह पथिक को सौंपा गया। उस समय पथिक जी फिरोजपुर षड्यंत्र केस के सिलसिले में फरार चल रहे थे और खरवा राजस्थान में ही गोपाल सिंह के पास रह रहे थे। दोनों ने मिलकर दो हज़ार युवकों की एक दल बनाए थे और लगभग तीस हजार से अधिक बंदूकें एकत्र कर लिए। दुर्भाग्य से अंग्रेजी सरकार को क्रांतिकारियों की देशव्यापी योजना का पता चल चुका था। देश भर में क्रांतिकारियों को समय से पूर्व पकड़ लिया गया। पथिक जी और गोपाल सिंह ने गोला बारूद को भूमिगत कर दिया, छुपा दिया और सैनिकों को अलग अलग स्थानों पर बिखेर दिया गया। कुछ दिनों बाद अजमेर के अंग्रेज कमिश्नर ने पाँच सौ सैनिकों के साथ पथिक जी को और गोपाल सिंह जी को खरवा के जंगलों से गिरफ्तार कर लिया और टायगढ़ के किले में नजरबंद कर दिया गया। इसी समय लाहौर षड्यंत्र केस में पथिक जी का नाम उभरा था और उन्हें लाहौर जेल ले जाने का आदेश प्राप्त हुआ। किसी तरह यह खबर पथिक जी को लग गई कि उनको लाहौर ले जाया जाएगा, तो वे टायगढ़ के किले से फिर फरार हो गए। गिरफ्तारी से बचने के लिए पथिक जी ने अपना वेश राजस्थानी राजपूतों जैसा बना लिया था और चित्तौड़गढ़ में रहने लगे। उसी समय बिजौलिया आंदोलन का नेतृत्व संभालने के लिए उन्हें आमंत्रित किया गया चित्तौड़गढ़ में ही। वहां पर किसानों से भारी मात्रा में मालगुजारी वसूली जाती थी। उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में उस आंदोलन की कमान अपने हाथों में पथिक जी ने ले लिया। प्रत्येक गांव में किसान पंचायत की स्थापना की गई। उन्नीस सौ सत्रह की रूसी क्रांति की सफलता के बाद किसान काफी उत्साहित थे और उनके बीच ये रूसी क्रांति के और श्रमिकों के जो रूस में क्रांति थी उसका प्रचार प्रसार खूब पथिक जी ने किया था। विजय सिंह पथिक ने कानपुर से प्रकाशित उस समय एक पत्रिका थी प्रताप, जो गणेश शंकर विद्यार्थी उसको प्रकाशित करते थे, तो उस प्रतीक उस पत्रिका में kisan andolan को खूब छपवाए और समूचे देश में रूसी क्रांति का किसान आंदोलन चर्चा का विषय बना दिए। उस समय ऐसा लगने लगा कि राजस्थान में kisan andolan की लहर चल पड़ी है। इससे ब्रिटिश सरकार डर गई। इस आंदोलन में उसे बालशेविक आंदोलन की प्रतिछाया दिखाई देने लगी थी जो रूस में हुआ था। दूसरी ओर कांग्रेस के असहयोग आंदोलन शुरू करने से भी सरकार की स्थिति और बिगड़ने की आशंका होने लगी। अंततः ब्रिटिश सरकार ने राजस्थान के ए जी जी हालैंड को बिजोलिया किसान बिजोलिया किसान पंचायत बोर्ड और राजस्थान सेवा संघ से बातचीत करने के लिए नियुक्त कर दिया। शीघ्र ही दोनों पक्षों में समझौता हो गया और किसानों की अनेक मांगे मा, मान ली गई, ब्रिटिश सरकार ने मान ली। चौरासी में से पैंतीस जो कर लगती थी उसको माफ कर दिया गया और जितने भी जुल्मी करिंदे थे सबको बर्खास्त कर दिया गया। उस समय किसानों की अभूतपूर्व विजय हुई थी। वो इतिहास में कहा जाता है कि बिजौलिया बिचौलिया किसान आंदोलन पहला आंदोलन था किसानों के हित में। विजय सिंह भारत के यह महान सपूत विजय सिंह पथिक अट्ठाईस मई उन्नीस सौ चौवन को चीर निद्रा में सो गए मथुरा के उत्तर प्रदेश में। आज़ादी के बाद से पथिक जी ने जैसे स्वतंत्रता सेनानी के आवास और भोजन की समस्या बराबर बनी रहती थी, तो वहीं पर मथुरा में ही वो अपना घर बनाए और वहीं पर रहने लगे थे और वहीं पर चीर निद्रा में सो गए, उनका निधन हो गया था। दोस्तों, आज पथिक जी के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। विजय सिंह पथिक, इनके नाम पर ग्रेटर नोएडा में एक स्टेडियम बनाया गया है। इनकी जयंती और पुण्यतिथि पर इनके गांव में एक भव्य कार्यक्रम होता है। पथिक जी ने देश की भक्ति निस्वार्थ भाव से किए थे, उनके नाम पर कुछ भी नहीं था। तो आज हम लोगों ने उनकी पूरी जीवनी को देखे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।